और आपको बता दें कि सुमित अंतिल ने पेरिस Paralympic 2024 में गोल्ड मेडल जीत लिया है। उन्होंने मेंस एफ 64 कैटेगरी में सत्तर दशमलव उनसठ मीटर दूर भाला फेंककर गोल्ड पर कब्जा जमाया और साथ ही पैरालंपिक रिकॉर्ड को भी ध्वस्त कर दिया। इससे पहले भी पैरालंपिक रिकॉर्ड सुमित के ही नाम था, जिन्होंने टोक्यो Paralympics में अड़सठ दशमलव पचपन मीटर दूर भाला फेंककर रिकॉर्ड कायम किया था। सुमित ने अपने पहले ही प्रयास में उनहत्तर दशमलव ग्यारह मीटर की दूरी तय कर नया रिकॉर्ड कायम कर दिया था। मगर जब सुमित ने दूसरी बार भाला फेंका तो इस बार ये सत्तर दशमलव उनसठ मीटर दूर जाकर गिरा। सुमित ने एक ही मैच में दो बार पैरालंपिक रिकॉर्ड तोड़ने का कारनामा किया। तो सुमित के परिवार में भी अब जश्न का माहौल है। जाहिर सी बात है, पूरे देश के लिए जश्न का मौका है। सुमित अंतिल ने Paralympics 2024 में गोल्ड मेडल हासिल किया है। जेवलिन थ्रो में अपना ही रिकॉर्ड ब्रेक किया है सुमित ने।
sumit अंतिल ने एक बार फिर इतिहास रचा है, लगातार दूसरी बार गोल्ड जीता है। परिवार हमारे साथ हैं। सबसे पहले शुरुआत उनकी धर्मपत्नी से करते हैं। शीतल, कितनी खुशी है एक धर्मपत्नी के लिए, सबसे बड़ा लम्हा कोई नहीं होता। फोन भी आने शुरू हो गए होंगे कि दोबारा सुमित ने गोल्ड जीता है, किस तरह सुमित अब मेहनत करता था और क्या कहकर गया था अब की बार?
ये बोल के गए थे कि गोल्ड हमारा ही होगा और काफ़ी अच्छा फील हो रहा है कि उनका गोल्ड आया बिल्कुल।
कितनी मेहनत कर रहा था सुमित अब?
सुबह शाम चार पाँच घंटे मेहनत करते थे वो, बिल्कुल हद से ज़्यादा मेहनत करी उन्होंने।
क्या कहना चाहोगे, सुमित उस जगह से उठा है जहां पर लोग हार मान जाते हैं।
जी, कि काफ़ी मेहनत करी उन्होंने, तभी ये प्लेटफॉर्म हासिल हुआ है उन्हें।
जो युवा हैं जो आज के टाइम गलत दिशा पर चले जाते हैं, आपने सुनने में भी आता होगा, उन युवाओं को क्या मैसेज?
काफ़ी इंस्पिरेशन फॉलो करनी चाहिए उन्हें, ताकि ये सब गलत चीज़ें फॉलो नहीं करे वो।
उनकी माँ भी हमारे साथ हैं। कितनी खुशी आंटी अब?
बहुत ज्यादा खुशी है।
क्या कहकर गया था अब की बार? पहले तो गोल्ड ही लेकर आया था, अब की बार क्या कहकर गया था जब पेरिस गया?
नहीं, अब की बार भी बोल के गया था कि मम्मी गोल्ड ही लेकर आऊंगा।
और अब कितनी खुशी आप?
बहुत ज्यादा खुशी है।
आप क्या कहोगे?
बहुत ज्यादा खुशी बेटा, वो हमने तो विश्वास था पहले थे वो गोल्ड लेकर आएगा।
तो अब क्या खिलाओगे? चाय तो मत पिलाना।
<laughs> चाय तो पियोगा बेटा, वो आंधी होगा चाय बना दो और दूध दी बेटा, उसके लिए सब कुछ मौज मालिक ने बहुत बढ़िया कर रखा है।
एक आख सवाल कर लेते हैं, कैसे स्वागत करोगे?
भाई के तो दूध की बाल्टी उसके मुंह का लगा के ही स्वागत करेंगे पूरी की पूरी है।
अच्छा, जैसे हरियाणा की कहावत है दूध दही का खाना, ऐसा हरियाणा।
हाँ बिल्कुल, दूध की बाल्टी रोज एक एक बाल्टी पिलानी है, बगैर अंग्या खेल है भाई। <laughs> हाँ बिल्कुल, तीसरे की तैयारी तो अगले दिन ही शुरू कर देता है वो।
ताकि तीसरी बार गोल्ड लाए।
हाँ, अगले उसकी तो अगले दिन ही शुरू कर देता है।
कहीं ना कहीं परिवार में खुशी का माहौल है। परिवार का यह कहना है कि दूध के साथ अब सुमित का स्वागत होगा। सोनीपत से नितिन अंतिल, Khabrain Abhi Tak.